Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज आपके लिए जो आप लोग डिमांड कर रहे थे ना, उसको फुलफिल करने के लिए मैं ये वीडियो लेकर आ चुका हूं दोस्तों। और जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे बोर्ड पे लिखा हुआ है मैंने, और आज का जो टाइटल है वो तो आपने पढ़ ही लिया होगा, जो कि है दोस्तों some evergreen topics for the writing skills of all languages. यानी कि आज एक ये ऐसा वीडियो मैं बना रहा हूं, जैसा कि आप जानते हैं कि आपका जो लैंग्वेजेस होते हैं उसमें राइटिंग स्किल्स के ऊपर कई सारे मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं अलग-अलग तरीके से। राइटिंग स्किल्स को कैसे लिखा जाता है, कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स, और जो इसके, अ, पहले के जो वीडियो मैंने बनाए हुए हैं उसमें मैंने आपको बताया हुआ है कि राइटिंग स्किल्स किस तरीके से आप लिख सकते हो, क्या-क्या गलतियां लोग करते हैं जिसके वजह से उनके मार्क्स कटते हैं, ठीक है। और कुछ कोट्स रिलेटेड मैंने कई सारे बातें जो है वो राइटिंग स्किल्स की वो ऑलरेडी एक वीडियो बना के की थी, और उसमें मैंने एक सवाल पूछा था आपसे कि क्या आपको एवरग्रीन टॉपिक्स चाहिए, क्योंकि मेरे पास कुछ एवरग्रीन टॉपिक्स थे जो कि अक्सर मैंने नोटिस किया है, लगभग दो से तीन साल ईयर का क्वेश्चन पेपर में मैंने निकाल के देखा, उसमें मैंने नोटिस किया और कुछ पुराना जो मेरा एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से मैंने नोटिस किया कि कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि पूछे जाने के सबसे ज्यादा चांसेस होते हैं, और कई सारे पैटर्न में मैंने ये महसूस किया है कि वही क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। तो ऐसे एवरग्रीन टॉपिक्स को आज मैं बताने वाला हूं जो कि आपको हेल्प हो जाएंगे आपके पर्सनल रिस्पॉन्स क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। तो बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है पर्सनल रिस्पॉन्स के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं बात करता हूं राइटिंग स्किल्स में आपको हेल्पफुल हो जाएंगे पर्सनल रिस्पॉन्स क्वेश्चन के लिए, ठीक है, पर्सनल रिस्पॉन्स क्वेश्चंस के लिए, ठीक है। साथ ही में पर्सनल रिस्पॉन्स क्वेश्चन में अगर आप नॉर्मली, अ, बात करो, जैसे कि आप जानते हो कि, अ, एसेज वगैरह होते हैं, स्पीच राइटिंग वगैरह होते हैं, ठीक है, एसेज हो गया, स्पीच राइटिंग हो गया, ठीक है ना। और भी अगर कई सारे बारे मराठीमध्ये वृत्तांत म्हणतात, ठीक है ना, माहिती असेल तुम्हाला, ठीक है ना, वृत्तांत, वृत्तांत बोलते हैं मराठी में, ठीक है, तो ये भी आपको पता होगा। तो ये सब टॉपिक्स में से ना, ये सब टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं ना, इसमें ये टॉपिक्स जो है वो पूछे जाते हैं। तो जनरली चलिए शुरुआत करते हैं, और वो टॉपिक्स कौन-कौन से हैं उसको मैं वन बाय वन लिखूंगा। तो सबसे पहले मैं वो टॉपिक्स को वन बाय वन लिखूंगा, उसको फिर हिंदी मराठी में भी क्या बोलते हैं वो भी बता दूंगा, और साथ ही मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज का ध्यान रखना है वो भी बताऊंगा। ये वीडियो को एंड तक देख लेना, आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले जो टॉपिक है दोस्तों मेरे पास वो है दोस्तों इंडिया। सम एवरग्रीन टॉपिक्स की मैं बात कर रहा हूं। तो सबसे पहले दोस्तों टॉपिक अगर कोई पूछेगा वो पूछेगा इंडिया, यानी कि मराठी में भारत हम लोग बोलेंगे, हिंदी में भी भारत ही बोलेंगे, भारत देश, ठीक है, ये आपको पता ही है, भारत हो गया। उसके अलावा अगर मैं बात करूं नेक्स्ट, अगर मैं टॉपिक की जिक्र करूं यहां पे, दैट इज करप्शन, ठीक है, करप्शन, ठीक है, करप्शन एक टॉपिक है। करप्शन को हिंदी और, अ, मराठी में ट्रांसलेट आप, अ, करोगे तो जनरली इसको लोग भ्रष्टाचार बोलते हैं, ठीक है, भ्रष्टाचार, ठीक है।
उसके बाद एक और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आजकल ट्रेंडिंग में है, क्योंकि आप जानते हो कि दो साल से हमारी दुनिया ही बदल गई है। ये आप जानते होंगे, लग जब से कोविड हुआ है, कोविड नाइन्टीन हुआ है, उसके बाद से हमारी एडुकेशन की दुनिया हिल चुकी है। जैसा कि आप जानते हो यार, बहुत ज़्यादा कुछ अलग-अलग चीज़ भी चल रही है हमारे मार्केट में, हमारे एडुकेशन सिस्टम में, तो इसके वजह से बहुत इंपैक्ट आया है और इसीलिए ये टॉपिक का आने का चांसेस मुझे ऐसा लग रहा है बहुत ज़्यादा है, जिसको हम लोग बोलेंगे ऑनलाइन क्लास, ठीक है ना। अब ऑनलाइन क्लास को आप मराठी में ट्रांसलेट कर लो यार, क्या बोलते हैं ऑनलाइन क्लास को, ठीक है ना, तो वो बहुत ईजी हो जाएगा आपके लिए, क्योंकि ऑनलाइन क्लास में ना आपको इतना एक्सपीरियंस हो गया ना, आप खुद से भी लिख सकते हो, मतलब आपको कहीं पढ़ के जाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, आप खुद से ही मतलब एक पेज लिख के आओगे भर के कि आपने क्या-क्या कठिनाइयां फेस की है ऑनलाइन क्लास से, ऑनलाइन क्लास से आपका क्या फायदा हुआ है, क्या नुकसान हुआ है, किस प्रकार की लाइफ हो जाती है, ये सब आप अपने अंदर से आएगा, वो तो आप खुद ही लिख दोगे, मुझे पता है, आप लोग के मैं पूरा गारंटी ले सकता हूँ। आपकी जगह पे मैं भी होता तो भी मैं एक पेज लिख के आ जाता इस प्रकार के टॉपिक से, ठीक है ना। ऑनलाइन क्लास हो गया, उसके अलावा मैं बात करूं मदर, ठीक है ना, आई, ठीक है, ठीक है, आई हो गई, ठीक है, माता हमारी जगत जननी माँ, ठीक है। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज है जैसे कि बुक्स, इस रिलेटेड कई सारे मैंने क्वेश्चंस देखे, बुक्स रिलेटेड स्पीच हो गया, वृत्तांत हो गए, एसेस हो गए, ये सब बुक्स मैंने आत्मकथा, आत्मकथा भी आता है, ऑटोबायोग्राफी भी ऐसे पूछे जाते हैं, बुक्स के आत्मकथा लिखो हिंदी में पूछा जाता है, ठीक है ना। पुस्तक मराठी में पुस्तक, ठीक है ना, ऐसे ही बोलते हैं ना, पुस्तक नहीं, ऐसा हो जाएगा पुस्तक, हाँ ठीक है। थोड़ा मराठी और हिंदी लिखने में मेरा थोड़ा कमजोरी है, बोलने में बोल लेता हूँ मैं, लिखने में थोड़ा प्रॉब्लम आ जाता है कभी कभी, कोई बात नहीं, ठीक है, प्रैक्टिस छूट गई है ना, ज़्यादातर इंग्लिश में हम लोग लिखते हैं, इंग्लिश में ही पढ़ाते हैं, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ आपके लिए ले आया हूँ जो कि है दोस्तों ट्री। ट्री हम लोग बोलते हैं झाड़, ठीक है, झाड़, ठीक है। नेक्स्ट बात करूं पेड़ हो गया, पेड़ की आत्मकथा लिखो, ये भी ऐसे क्वेश्चंस मैंने बहुत सारे लिखे देखे हैं, झाड़ की आत्मकथा इस प्रकार के हो गए। एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग और कूल टॉपिक है, कूल इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इसके पूछे जाने के चांसेस बहुत ज्यादा है, जिसका नाम है पोल्यूशन। पोल्यूशन प्रदूषण मराठी में क्या बोलते हैं, ठीक है, प्रदूषण, ठीक है ना, प्रदूषण, ये भी बहुत बेहतरीन टॉपिक है। आज के डेट में आप देखोगे तो बहुत ज्यादा पॉल्यूशन हो रहा है, अलग-अलग प्रकार का, एयर है, वाटर है, सॉइल पॉल्यूशन है, जिसके वजह से हमारा ग्लोबल वार्मिंग काफी बढ़ रहा है। तो ये हिंदी, मराठी या फिर इंग्लिश, ये तीनों ही लैंग्वेजेस के लिए अलग-अलग तरीके से पूछ सकता है पॉल्यूशन के ऊपर टॉपिक। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं पॉल्यूशन के अलावा जो कि है इन्वायरमेंट, ठीक है, इन्वायरमेंट को भी आप नॉर्मली जानते हो, वातावरण, ठीक है, वातावरण बोल सकते हैं, ठीक है। इन्वायरमेंट के अलावा जो टॉपिक है वो है ब्लड डोनेशन, इसके ऊपर टॉपिक आ जाते हैं। ब्लड डोनेशन बहुत हॉट टॉपिक बन जाता है क्योंकि कभी-कभी रक्तदान जो होता है ये बहुत ज़्यादा कीमती होता है। जैसे कि आप जानते हो कि एक करोड़ रुपया सामने रखा हुआ है, समझ लो एक करोड़ रुपया सामने रखा हुआ है और बाजू में एक पेशेंट है जिसको खून की जरूरत है, अगर वो खून नहीं मिला तो वो मर जाएगा, तो आप क्या सिलेक्ट करोगे? उसकी जान बचाने की सोचोगे ऑब्वियसली, या फिर आप उसके जगह पे कोई दूसरा भी होता तो भी वही करता, ठीक है। तो रक्तदान, रक्त का बहुत ज़्यादा कीमत है आज के डेट में, पैसे से नहीं, जान के हिसाब से, तो रक्तदान, ठीक है, रक्तदान हो गया। इसके अलावा जो नेक्स्ट टॉपिक मैं बात करूं जो कि है सोल्जर, ठीक है ना, सैनिक, सोल्जर्स जो होते हैं हमारे देश के लिए उन्होंने कितनी कुर्बानियां दी हैं, कितने सारे सोल्जर शहीद हुए हैं, आज के डेट में कितने सारे सोल्जर ऐसे हैं जो बॉर्डर्स पे खड़े हैं दोस्तों, ताकि हम लोग रात को चैन की नींद सो सके। ये सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, याद रख लेना, ठीक है। इलेवन बात करूँ रिवर, रिवर होता है नदी, ठीक है, रिवर्स हो गया नदी। देखो मैं अभी हिंदी में नहीं कन्वर्ट कर रहा हूँ, ये बहुत सारे ऐसे कॉमन टॉपिक है जिसका मीनिंग आपको पता है हिंदी और मराठी में क्या बोलते हैं, क्योंकि ये जो मैं राइटिंग स्किल के जो एवरग्रीन टॉपिक्स दे रहा हूँ ना, ये तीनों के लिए कॉमन है, मतलब तीनों लैंग्वेज के लिए। मैं सिर्फ इंग्लिश में इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि मुझे ज़्यादा मजा आता है इंग्लिश में, ठीक है ना, लिखने में। नहीं तो मैं पूरा मराठी में भी लिख के लाया होता, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन मुझे ऐसा लगता है चाहे हमारे यहाँ पे मराठी स्टूडेंट्स हो, चाहे हमारे हिंदी स्टूडेंट्स हो, चाहे इंग्लिश मीडियम हो, वो लोग सब लैंग्वेज से कंफर्टेबल है और ये होना भी चाहिए। लैंग्वेज से सबसे पहले कंफर्टेबल हो जाओ दोस्तों, ठीक है ना। Everyone should speak good languages, all languages बोलने की हैबिट डालो, लिखने की भी हैबिट डालो, ठीक है। तो रिवर्स हो गया। उसके बाद करें यहाँ पे साइंस, ठीक है ना, साइंस टेक्नोलॉजी, ये बहुत ज्यादा हॉट टॉपिक है दोस्तों क्योंकि ये ट्रेंडिंग में है आजकल। देखो साइंस रिलेटेड, टेक्नोलॉजी रिलेटेड, तांत्रिक, ठीक है ना, तांत्रिक जो चीजें बोलते हैं हम लोग, ठीक है ना, ये जो चीजें होती है ना साइंस एंड टेक्नोलॉजी की, काफी ज्यादा फॉर्म में है, विज्ञान बोल सकते हो आप लोग इसको मराठी में। एंड एक और टॉपिक मैं ले लेता हूँ यहाँ पे स्पोर्ट्स, ठीक है ना, खेलकूद हो गया, स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स रिलेटेड कई सारे आ जाते हैं, कभी क्रिकेट के ऊपर आ गया, कभी कुछ आ गया, तो स्पोर्ट्स रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं। तो ये कुछ एवरग्रीन टॉपिक्स टोटल मैंने थर्टीन निकाले हैं, थर्टीन एवरग्रीन टॉपिक्स यहाँ पे मैंने निकाले, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूं, एक और चीजें छूट गई वहां, विमेन एम्पावरमेंट, जो कि मैंने नहीं लिखा यहाँ पे, विमेन एम्पावरमेंट, ठीक है, कहाँ लिखूं, जगह नहीं है, खत्म हो गया, यहाँ पे लिख देता हूं विमेन एम्पावरमेंट, एक और टॉपिक है विमेन एम्पावरमेंट, इसको हिंदी में भी महिला सक्षमीकरण बोला जाता है, ठीक है ना। तो विमेन एम्पावरमेंट भी बहुत ज्यादा हॉट टॉपिक है, खासकर जो लेडीज होंगे यहाँ पे, जो गर्ल्स होंगे, गर्ल्स स्टूडेंट जो होंगे, उनके लिए ये बहुत ज्यादा जरूरी याद करना, क्योंकि अगर आप इसको लिख लोगे तो बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होगा और बॉयज के लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखो एक बॉयज कभी कभी गर्ल्स पॉइंट ऑफ व्यू चीजें नहीं लिख पाते, क्योंकि विमेन एम्पावरमेंट के ऊपर क्वेश्चन पूछेगा तो चलो गर्ल्स तो खुद बना लेगी बहुत अच्छी तरीके से, लेकिन बॉयज कंफ्यूज हो जाते हैं, तो बॉयज लोग के लिए भी बहुत अच्छा टॉपिक है, प्रिपेयर जरूर से कर लेना, ठीक है। अब ये तो मैंने चलो टॉपिक्स बता दिया, इतने सारे टॉपिक्स मैंने आपको बता दिया, क्लियर है, क्लियर है दोस्तों, ये टॉपिक्स मैंने बता दिया। अब इसके बाद क्या करोगे, तो सबसे पहले टॉपिक्स जानने के बाद आपको करना है इन सभी टॉपिक्स में से जो भी आपको इंपॉर्टेंट लगे, वैसे मेरे हिसाब से सब इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता दूं थर्टीन प्लस ये फोर्टीन, चौदह मैंने बता दिया, फोर्टीन के फोर्टीन टॉपिक्स मेरे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, इन सभी टॉपिक्स के ऊपर ना एक एक कोर्स या फिर दो दो कोर्स को लर्न कर लेना है, क्योंकि जैसे मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बनाया था, बताया था आपको राइटिंग स्किल्स का जब मैं वीडियो एक बना रहा था, उसमें मैंने आपको एक चीज बोला कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है कोर्स लिखना, और कोर्स लिखने से क्या मिल जाता है आपको, एक एक्स्ट्रा मार्क्स मिल जाता है, ठीक है ना। बहुत सारे लोग भर भर के पेज लिख के आते हैं राइटिंग स्किल्स में, एक एक पेज भर के आ जाते हैं, लेकिन मजा नहीं आता है, पूरा थियोरेटिकल लगता है, ऐसा लगता है कि आपने रट्टा मार के आया और लिखा हुआ है। लेकिन अगर आप कोर्स लिखते हो, ठीक है ना, जैसे कुछ मुहावरे लिख दोगे, जैसे अभी जैसे इंडिया है तो भारत के ऊपर कुछ कोट्स लिख दो यार, जय जवान जय किसान, इस प्रकार से लिख दो, सोल्जर का आप लिख सकते हो जय जवान जय किसान, भारत माता की जय, इस प्रकार के जो स्लोगन्स होते हैं ना, ये कोट्स जो होते हैं ना, मुहावरे, स्लोगन्स, ऐसा आप ऐड कर दोगे वो स्पीच के अंदर, वो राइटिंग स्किल्स के अंदर, वो वृत्तांत के अंदर ना, हिंदी में हो चाहे मराठी में हो, ठीक है ना, वो लिख दोगे ना यार, एग्जामिनर जो होगा पेपर चेक करने वाला, उसको मजा आ जाएगा देख के, बोलेगा यार वाह क्या बच्चा है, इसकी दिमाग बहुत अच्छा है, वो बहुत दूर तक सोचता है। और कुछ पोयम, जैसे कुछ बच्चे लोग होंगे यहाँ पे, ठीक है ना, आप लोग कमेंट करना, आप में से कई सारे ऐसे बच्चे होंगे, चाहे मराठी मीडियम के हो चाहे हिंदी मीडियम के हो या फिर आप इंग्लिश मीडियम के क्यों ना हो, ऐसे स्टूडेंट जरूर होंगे जो थोड़े ना कविता करने का शौक रखते होंगे, यानी पोएट जैसे बोलते हैं ना, शायरी करना, शेरो शायरी करना। ऐसे हम लोग भी जब स्कूल में थे ना, हम लोग रिलेशनशिप वगैरह के लोग जो होते थे वो लोग क्या करते थे, अरे यार कुछ शेरो शायरी बना लिया इंप्रेस करने के लिए, कुछ बॉयज़ लोग आपस में दुख वाली शेरो शायरी बना लेते थे, यार बहुत बुरा हुआ ऐसा शेर शायरी बना लिया। तो ऐसे आप लोग में से ही बहुत सारे होंगे, तो ऐसे कई सारे लोग को ना यहाँ पे बेनिफिट मिलेगा, वो लोग ऑन द स्पॉट एक शायरी क्रिएट कर सकते हो। लेकिन जो लोग थोड़े वीक है ये सब चीज़ में, शायरी वगैरह नहीं बना पाते हैं, स्लोगन्स अपने आप से नहीं बना पाते हैं, कुछ कोट्स आपको याद नहीं आते, तो आप इसको लर्न करके जाओ। एटलीस्ट हर एक टॉपिक का, इंडिया में जाओ, बस आप गूगल में जाओ, इंटरनेट पे जाओ, इंडिया टाइप करो, इंडिया रिलेटेड कुछ कोट्स टाइप करो, एक दो कोट्स आ जाएंगे अच्छे अच्छे, छोटे छोटे कोट्स लिखना, ज्यादा बड़े कोट्स लिखोगे बहुत बोरिंग लगेगा। वन लाइन के कोट्स, ठीक है ना, याद रखना, quotes should be of one line, एक लाइन के कोट्स रहेंगे, आपको हेल्प करेगा, बहुत सिंपल लगेगा। तो एक एक लाइन के कोट्स दो तीन लिखो हर टॉपिक का, चौदह के चौदह टॉपिक का दो दो कोट्स लिखो, अट्ठाईस हो जाएंगे, अट्ठाईस को एकदम याद कर लो, याद कर लो कि अगर इसमें से कोई भी टॉपिक्स आ जाता है उसके कोट्स भी मुझे याद है, चलो कोट्स लिखूंगा, शुरुआत करूंगा और बीच में आपके हिसाब से जो भी आपको लिखना रहेगा वो आप लिखोगे। उसके बाद एंड भी एक कोट से करूंगा, स्टार्टिंग फ्रॉम कोट्स, बीच में अच्छा लगा तो एक कोट, एंड करो एक कोट से, तो बहुत अच्छा लगेगा। जैसे इसमें से कई सारे टॉपिक है, ठीक है ना, मदर आई, आई का जो टॉपिक है, आप जानते हो कि आई की जगह कोई नहीं ले सकता, ठीक है ना। आई एक ऐसी आ, मतलब बोल सकते हैं मदर एक ऐसे व्यक्ति हैं जो दिनों रात काम करते हैं हमारे लिए, किसके लिए, हमारे लिए, अपने लिए, पेरेंट्स के लिए, ठीक है ना, मतलब अपने संसार को किस प्रकार वो लेके जाती है तो वो आई कर सकते हैं। और ये आप लोग भी जानते हो दोस्तों, ठीक है ना, जैसे हम लोग बोलते हैं कि हम कितने भी बड़े लोग हो जाएं, हम किसी कंपनी के लिए काम करें, खुद के लिए काम करें, हम लोग कुछ लिमिटेड काम करते हैं, लेकिन आई जो होती है वो सबके लिए चौबीस घंटा काम करती है, पेरेंट्स के लिए twenty four by seven, three sixty five days and पूरे लाइफ टाइम, ये कोई नहीं कर सकता। तो इस प्रकार से आप डायलॉग मार सकते हो, ठीक है ना। बुक्स, ट्रीज, रिवर्स, ये नदी, ये सब के ऊपर बहुत सारे आत्मकथाएं आती है, तो आप उनके बारे में लिख सकते हो कि आप हमारे जगह पे होते तो कैसा महसूस करते। पेड़ बोलता मैं तो यार सालों से खड़ा हूं ऐसा ही एक ही पोजीशन पे, आप मेरे जगह पे होते तो आपको क्या महसूस होता। इस प्रकार से कई सारे टॉपिक्स के आप बारे में आप बता सकते हो। करप्शन के बारे में, भ्रष्टाचार के बारे में बता सकते हो कि भ्रष्टाचार बंद करो, बहुत गलत चीज़ है ये, भ्रष्टाचार से ही जो क्रिमिनल एक्टिविटीज है वो बढ़ रहे हैं, तो इस प्रकार से चीज़ें आप बता सकते हो। साइंस एंड टेक्नोलॉजी की चीज़ें बता सकते हो। रक्तदान करा, ऐसा भी आप एक स्लोगन बना सकते हो, रक्तदान करना चाहिए ऐसा आप बना सकते हो, ठीक है ना। पॉल्यूशन बंद करो, ठीक है ना, वातावरण बचाओ, पेड़ बचाओ आंदोलन, इस प्रकार से कई सारी चीजें अगर आप वो कोट्स के थ्रू, ऑनलाइन कोट्स के थ्रू ऐड कर दोगे तो वो क्या हो जाएगा, आपका एक बहुत अच्छी तरीके से जो स्पीच होगा या फिर जो आपका वृत्तांत होगा, जो भी होगा राइटिंग स्किल का, वो एक अच्छा पैटर्न क्रिएट कर देगा और आपको अच्छे मार्क्स देने के लिए हेल्प करेगा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये एवरग्रीन टॉपिक्स आपको हेल्प करेंगे। तो यही था, आज का video जिसमें मैंने आपको बता दिया कि क्या है हमारे एवरग्रीन टॉपिक्स और क्या आपको करना है। तो सबके कोर्स लर्न कर लेना अच्छी तरीके से और एक एक टॉपिक्स भी जाके देख लेना, इंटरनेट पे मिल जाएंगे बड़ी आसानी से, देख लेना और उसको लर्न कर लेना दोस्तों। बाकी कुछ भी अगर मुझे पता चलेगा, ये मैं आपसे एश्योरेंस दे रहा हूँ, कुछ भी मुझे इसके रिलेटेड और भी इंफॉर्मेशन मिलती है या फिर और भी मुझे कुछ आइडिया आता है तो मैं जरूर से इसके ऊपर और भी वीडियोस बनाऊंगा। टेंशन बिल्कुल मत लेना, आपके राहुल सर आपके साथ हमेशा हर पल खड़े हुए हैं, क्योंकि यार कंटिन्यूसली मैं सोचता रहता हूँ पूरे दिन बैठ के कि किस तरह से आपके लिए वीडियो बनाया जाए जो आपको हेल्प करेगा आपके एग्जाम में अच्छे मार्क्स निकालने के लिए, ठीक है दोस्तों। और ये मैं सोचता रहूंगा और सिलेबस तो हमारा पहले ही कंप्लीट हो चुका है, तो आप लोग जल्दी से जल्दी पढ़ाई करते रहो। वन शॉट वीडियोस भी डाल रहे हैं, वो भी आपके लिए हेल्पफुल है। बाकी सेवन्थ एंड नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स, आप लोग का सिलेबस पहले से कंप्लीट है तो अच्छे से पढ़ाई करते रहो। जो भी बचा कुचा है हम डेली डाल रहे हैं, तो टेंशन बिल्कुल लेने रहना है और हमारे साथ बने रहना है और प्यार दिखाते रहना, ठीक है दोस्तों। तो इसी के साथ video समाप्त होता है। इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो यहाँ पे, ठीक है ना। अगर आपको टाइम नहीं मिला लिखने का तो स्क्रीनशॉट लेना, बाद में लिख लेना। मैंने स्क्रीनशॉट लेने का टाइम दे दिया, फटाफट खींच लो स्क्रीनशॉट, ओके। और ये नोटबुक में उतार देना और जरूर से कोट्स वगैरह लिख के याद कर लेना, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों। ये video आपको कैसा लगा है, ये टॉपिक्स आपको कैसे लगे, यूजफुल लग रहे हैं कि नहीं, तो प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। Video पसंद आया है दोस्तों तो प्लीज video को Like कर देना, share जरूर से कर देना अपने दोस्तों के साथ, जितना हो सके फैलाओ यार इस एवरग्रीन टॉपिक्स को। क्या पता ये एवरग्रीन टॉपिक्स भी एवरग्रीन हो जाए हमारी तरह, ठीक है। तो please share to the maximum people. First time हमारे चैनल पे आए हो तो जरूर से हमारे चैनल को subscribe कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू video में, तब तक के लिए thank you and good bye.